दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए Kanoonki Roshni Mein चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए सबसे पहले लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए।
गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, हमारे इस चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे आपसे आपके क्वेश्चंस के बारे में जो कंटिन्यूसली आपने मुझसे पूछे हैं जॉब से रिलेटेड। अगर किसी व्यक्ति पर केस लग जाता है तो उसकी जॉब जाती है या सस्पेंड होती है अगर वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो। एक तो इसका आंसर मैं आपको दूंगा अभी। एक सौ सात सोलह, एक सौ सात और एक सौ सोलह Cr.P.C, इसका केस आप पे चला था तो क्या इस, इसका जॉब पर इफेक्ट पड़ता है क्या? एक सौ इक्यावन Cr.P.C का जॉब पर इफेक्ट पड़ता है क्या? चार सौ अट्ठानवे, तीन सौ सात, तीन सौ पच्चीस, तीन सौ चौबीस, इस तरीके के मामले आपके ऊपर हैं, मैं इनको बताऊंगा अभी आपको। तो क्या अगर ये मामले आप पे दर्ज हो गए तो आपकी जॉब पर इफेक्ट पड़ता है क्या? पुलिस वेरिफिकेशन में आपको दिक्कत आ सकती है क्या? अगर कोई केस आप पे चला था उसके बाद आप बरी हो गए तो भी आपको पुलिस वेरिफिकेशन में दिक्कत आ सकती है क्या? तो ये सभी क्वेश्चंस के आंसर मैं भी आपको दूंगा। गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ वो कहते हैं मुझसे कि सर मैं सरकारी कर्मचारी हूँ और मेरे को कुछ लोग मेरी जॉब की धमकी देते हैं कि मेरे को जॉब से निकलवा देंगे, तेरे पे केस लगा देंगे, तो ऐसी स्थिति में मैं क्या करूँ, मैं भी उन पे केस कर सकता हूँ क्या? तो इन सारे सवालों के जवाब मैं आपको अभी दूंगा। एक क्वेश्चन मेरे फ्रेंड ने पूछा मुझसे कमेंट्स के अंदर कि टेंथ में उसने चीटिंग की, जो भी मेरा फ्रेंड, मेरा फ़ैन जो भी मुझे देखता है, नाम मैंने किसी का देखा ही नहीं, इस वजह से नाम मैं नहीं बता पा रहा आपको। क्वेश्चंस मैंने पढ़े और सबके रिप्लाई भी दिए थे, लेकिन मैंने सोचा कि एक वीडियो बना दूँ आपके लिए और लोगों को भी इन्फॉर्मेशन हो जाएगी। तो टेंथ में उसने चीटिंग की होगी तो उसको दो साल के लिए बैन कर दिया, तो उसकी जॉब लग सकती है कि इन फ्यूचर? बिल्कुल। सभी के आंसर मैं अभी आपको शुरू करता हूँ एक सबसे हल्के सवाल से। एक सौ सात, एक सौ सोलह की कार्यवाही जो कि पुलिस करती है। जब भी पुलिस को किसी एक सौ सात, एक सौ सोलह और एक सौ इक्यावन तीनों को इंक्लूड कर लेते हैं हम, ये तीनों एक साथ को रिलेटेड है, एक साथ हैं। एक सौ सात सोलह के अंदर क्या होता है, पुलिस नोटिस देती है उस व्यक्ति को जिसको, जिसके खिलाफ कोई कंप्लेंट आती है। कंप्लेंट सिर्फ शांति भंग के आधार पर है, मतलब पुलिस को ये अंदेशा होता है कि भाई ये एक बंदे ने कंप्लेंट की है इस व्यक्ति के खिलाफ, ये इस तरीके का एक्ट कर सकता है, तो इसको पाबंद कर देते हैं हम छः महीने के लिए। तो उसको नोटिस जारी कर देगी पुलिस। जैसे नोटिस जारी हुआ आपको जाकर के ज़मानत करवानी पड़ेगी। अब जब भी आपके साथ इस तरीके का कार्रवाई करे पुलिस एक सौ सात, एक सौ सोलह की, तो वकालतनामा लगाएं, वकील के थ्रू अपनी ज़मानत कराएं, क्योंकि ज़मानत होती है इसके अंदर हमेशा। और दूसरी चीज़ वकालतनामा लगवाएं इस बात का कि मेरे पे जो एक्ट लगाया गया है, जो भी अपराध मेरे या कंप्लेंट जो की गई है वो गलत की गई है और इसकी इंक्वायरी की जाए। बस इतना ही काफ़ी रहेगा आपका। आप इस केस के अंदर आपके साथ कुछ भी नहीं होगा, सौ परसेंट जॉब पे क्या कभी भी किसी के भी साथ भी कोई दिक्कत होना एक सौ सात सोलह की, अगर मान लीजिए आपने वकालतनामा नहीं लगाया ना, तब भी आपकी जॉब पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यह एक कार्रवाई है जो कि पुलिस करती है अपराध को रोकने के लिए, सिर्फ इसका कोई एफ आई आर नहीं काटी जाती, ये एक तरीके से कंप्लेंट है जो दर्ज तो होती है लेकिन एसडीओ के अंदर चलता है इसका केस। ये क्रिमिनल वो नहीं है एक्ट, सिर्फ अपराध को रोकने का एक तरीका है पुलिस का। एक सौ इक्यावन के अंदर क्या करती है पुलिस, पुलिस बंदे को उठाती है और उसको कोतवाली ले जाती है। नेक्स्ट डे उसको एसडीओ के समक्ष पेश करेगी और वहाँ पे वही तरीका है, फिर वापस से एक सौ सात सोलह वाला ज़मानत प्लस वकालतनामा, अब उसकी इंक्वायरी करवा लें आप। एक सौ सात सोलह का, एक सौ सात सोलह और एक सौ इक्यावन Cr.P.C. का छः महीने केस चलता है। इसके अंदर कुछ भी हो आपकी जॉब पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता और पुलिस वेरिफिकेशन में भी ये केस नहीं बोलता। एक चीज़ तो ये हो गई। दूसरी चीज़, एक क्वेश्चन आपने मुझसे पूछा कि सर मेरी बीवी ने मेरे पे चार सौ अट्ठानवे ए का केस लगा दिया जो कि दहेज प्रताड़ना का है, और चार सौ छः उसके सामान को आपने खुर्द बुर्द कर दिया है, अपने इस्तेमाल में ले लिया। जब भी चार सौ अट्ठानवे लगती है, चार सौ अट्ठानवे ए उसके साथ चार सौ छः ऑटोमेटिकली लग जाती है। तीन सौ तेईस और तीन सौ इकतालीस भी इसमें इंक्लूड कर सकती है वाइफ कि मेरे साथ मारपिटाई भी की, एक थप्पड़ मारना भी तीन सौ तेईस तीन सौ इकतालीस में इंक्लूड कर देता है। तो ये जो धाराएं हैं तीन सौ तेईस और तीन सौ इकतालीस की मैं अगर बात करूं, सिर्फ तीन सौ तेईस और तीन सौ इकतालीस Cr.P.C. की, अगर आप पे ये एक्ट लगा हुआ था तो आपकी जॉब में कोई इशू नहीं होगा, क्योंकि ज़रा सी हलचल में भी तीन सौ तेईस लग जाती है, तीन सौ इकतालीस लग जाती है, इसलिए ये इतना बड़ा अपराध नहीं है। सबसे हल्का, सबसे साधारण प्रकृति का सबसे छोटा अपराध है तीन सौ तेईस, तीन सौ इकतालीस। इसमें अगर आप किसी के ख़िलाफ़ कोई मामला चल रहा था तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, लेकिन अब नेक्स्ट टाइम आपको इस तरीके के अपराध नहीं करने हैं। चार सौ अट्ठानवे ए की बात करें और चार सौ छः की बात करें, जो कि बीवी ने लगाया है अपने हस्बैंड पर, तो ऐसी स्थिति के अंदर पुलिस आपको गिरफ्तार कर सकती है डायरेक्ट आकर के, अगर आपने उस तरीके के साथ इस तरीके का एक्ट रियल में किया है तो, और आपने नहीं किया तो क्योंकि मैक्सिमम केसेस झूठे होते हैं इस तरीके के, बीवी जा करके लगा देती है तो पुलिस उठा करके ले जाएगी, फिर भी या तो पुलिस लेके जाएगी उठा करके, या फिर आपको इन्फॉर्म करेगी सर आपके खिलाफ आपकी वाइफ ने कंप्लेंट करी है। ये असल में क्या है, ये डायरेक्ट एफ I R नहीं काटते चार सौ अट्ठानवे के अंदर, तो ये तो महिला थाने में होती है इसकी कंप्लेंट। तो चार सौ अट्ठानवे के ए के मामले के अंदर आपके ऊपर कोर्ट के अंदर मामला चल रहा है और ऐसी स्थिति के अंदर आपकी जो डिपार्टमेंटल इंक्वायरी है वो आपके ऊपर बैठ सकती है। और डिपार्टमेंटल इंक्वायरी मतलब मेरा कहने का इंटेंशन ये है कि जिस डिपार्टमेंट में आप काम करते हैं, जॉब करते हैं, वो उन लोगों को इन्फॉर्म कर देती है आपकी वाइफ किसी के भी थ्रू, भाई ये तो अपराधी है, इस तरीके का एक्ट किया है, तो वहाँ पे इंक्वायरी बैठ जाएगी आपके ऊपर। अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं तो इंक्वायरी तीन महीने का टाइम पीरियड लेती है आपकी जांच लेने के अंदर। तो क्या होता है इसमें, छः महीने तो आपको है ना तीन महीने के अंदर अंदर या तो सस्पेंड कर देगी, सस्पेंड या या फिर आपको है ना वापस कहेगी कि आप कंटिन्यूस वर्क में आ जाएं। तीन महीने के अंदर इसका डिसीजन कर लेते हैं डिपार्टमेंट, आपका डिपार्टमेंट जो भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है आप जिसमें काम करते हैं। मान लीजिए आपके ख़िलाफ़ सस्पेंशन हो गया तो ऐसी स्थिति में जो है आपकी सैलरी वो आधी हो जाएगी। अगर आप दस हज़ार कमाते हैं तो, तो पाँच हज़ार मिलेंगे आपको, वो घर बैठे मिलेंगे आपको। और केस चला, उसके बाद अगर आप कन्विक्ट हो गए, आपको सज़ा हो गई, तो आपकी जॉब हंड्रेड परसेंट टर्मिनेट हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। तो एक चीज़ ये है, और आपकी जॉब, आप अगर बरी हो गए, आपको एक्विटल हो, मतलब बरी कर दिया गया, तो आप जॉब में जाएंगे नेक्स्ट डे से ही और आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये हो गई चार सौ अट्ठानवे की बात। तीन सौ सात भी इसमें इंक्लूड कर लें, तीन सौ चौबीस भी इसमें इंक्लूड कर लें, तीन सौ पच्चीस भी इंक्लूड कर लें। तीन सौ सात, तीन सौ चौबीस, तीन सौ पच्चीस का मामला किसी व्यक्ति के ऊपर है, ठीक है, वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय है या नहीं, it doesn't matter, कोई फ़र्क नहीं पड़ता उस चीज़ से। जानने वाली बात यह है कि आप की गवर्नमेंट जॉब पर फ़र्क पड़ सकता है क्या अगर आप इन फ्यूचर जॉब में नंबर लेते हो तो। मान लीजिए आपका सिलेक्शन हो गया, जॉब आने वाली है, लेकिन आप पे केस चल रहा है तीन सौ सात का, तो ऐसी स्थिति में क्या आपको जॉब मिल जाएगी? बिल्कुल मिल जाएगी। आपको उस चीज़ की इन्फॉर्मेशन हर एक फॉर्म में देनी होगी अगर आपसे मांगी है तो। मैंडेटरी है तो छोड़ना नहीं है, बिल्कुल परफेक्ट आपको इन्फॉर्मेशन देनी है। दूसरी चीज़ ये कि तीन सौ सात और तीन सौ चौबीस या तीन सौ पच्चीस का मामला जॉब के अंदर लगा है तो भी वही इंक्वायरी बैठ सकती है आप पे उसी तरीके की, सस्पेंड कर देंगे ज़्यादा ज़्यादा। लेकिन अगर आप बरी हो गए तो बहाल हो जाएंगे, वापस जॉब के ऊपर चढ़ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तीन सौ सात, तीन सौ चौबीस, तीन सौ पच्चीस, चार सौ अट्ठानवे ए या कोई भी ऐसा अपराध आप पे चला था, उसके बाद आप उसमें क्लीन बरी हो गए, अब आपका जॉब में सिलेक्शन हो गया, पुलिस वेरिफिकेशन होगा। अब पुलिस वेरिफिकेशन जब होगा ना, तब वो डॉक्यूमेंट्स आपके नाम पते के साथ, डिटेल के साथ आपके संबंधित थाने पे जाता है कि भाई इस बंदे के खिलाफ कोई आपराधिक रिकॉर्ड है क्या, एक चीज़। दूसरी चीज़, अगर आप पासपोर्ट बनवा रहे हो तब भी पासपोर्ट डिपार्टमेंट आपकी इंक्वायरी के लिए आपके नाम पते एड्रेस के साथ संबंधित थाने पर आपकी इंक्वायरी के लिए भेजता है कि इसका रिकॉर्ड है क्या। तो अब मैं बताऊं आपको क्या करना है। जिस व्यक्ति के, जिस व्यक्ति का किसी का भी, आप में से किसी का भी अगर कोई केस चला है कोर्ट में, उसके बाद आपका केस ख़त्म हो गया, आप उसमें बरी हो गए, तो उस कोर्ट का जजमेंट जो हुआ है ना, उसके ऑर्डर की कॉपी आप निकलवाएं। अगर आपके पास है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो निकलवा लें। किससे निकलवाएंगे? आपके वकील के पास जाएं, वहाँ पे आपका मुंशी होगा, उसको दे सौ दो सौ रुपये जो भी वो मांगता है, तीन सौ पाँच सौ, उसको देने के बाद वो जजमेंट के ऑर्डर की कॉपी आप उससे लें, वो निकलवा देगा आपको, दो पाँच दिन लगेंगे।
और उसके बाद उस कॉपी को उस थाने में जाकर दे करके आएँ। किसको? जो मेंटेन करता है रिकॉर्ड, आपराधिक रिकॉर्ड का हर अलग अलग डिपार्टमेंट दे रखे हैं वहाँ पर भी। भाई माल खाने का क्या है, जो जो भी जब्त होता है माल, वो माल खाने वाला रखता है। इसी तरीके से आपराधिक रिकॉर्ड का भी एक मेंटेन करते हैं रजिस्टर कि भाई इस बंदे के खिलाफ इतनी लिस्ट है, इतनी इसके ना इसके खिलाफ इतने मामले चल रहे हैं। तो वहाँ जाना पड़ेगा आपको पुलिस स्टेशन में और वो जाके कहना पड़ेगा सर ये मेरा कॉपी देनी है आपको, जजमेंट जो निकलवाया ना आपने नकल, उसकी कॉपी देनी है, सर ये मेरा मेरा केस था और इसमें मैं बरी हो गया, तो इसके अंदर आप मेरा रिकॉर्ड है ना क्लियर कर दो। फिर वो क्या करेगा, उस रिकॉर्ड में से आपका जो है ना केस था उसको क्लियर कर देगा। पुलिस वेरिफिकेशन में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, आपको क्या किसी को कोई दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन वो रिकॉर्ड क्लियर कराना बहुत ज़रूरी है। एक चीज़ ये हो गई। अगर राजीनामा हुआ था किसी भी केस के अंदर, 307 में राजीनामा नहीं हो सकता, 323 में, 341 में हो सकता है, इस तरीके से 324 में राजीनामा नहीं हो सकता। अब ये मामला लग गया आप पे, इनमें सारी धाराएं जिनमें राजीनामा हो सकता था उनमें तो हो गया, और जिनमें नहीं हो सकता था उसमें तो प्रोसीडिंग चलती है। प्रोसीडिंग चलने के बाद आप बरी हो गए उसमें, तो वही जजमेंट की कॉपी लेकर के उसी जगह लगाएंगे आप, कहाँ पे, जहाँ पे आपकी एफआईआर दर्ज हुई थी, जहाँ आपकी एफआईआर दर्ज हुई थी उस थाने पर जाकर के आपको रिकॉर्ड क्लियर कराना पड़ेगा कि मेरा मेरा मामला क्लियर हो गया, मैं बरी हो गया इस केस के अंदर। तो आपकी जॉब में कोई दिक्कत नहीं आएगी, पुलिस वेरिफिकेशन में कोई दिक्कत नहीं आएगी। एक क्वेश्चन ये कि भाई उस किसी बंदे ने टेंथ के अंदर चीटिंग की और वो पकड़ा गया तो दो साल के लिए उसको बैन कर दिया, तो ऐसी स्थिति में उसको फ्यूचर में जॉब में दिक्कत आएगी क्या? तो दो साल के लिए तुम्हें बैन कर दिया, वो ऑलरेडी तुम्हारे लिए सज़ा हो गई, तो ऐसी स्थिति में तुम्हारे पे कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो आप आराम से अपनी जॉब को कंटिन्यू करें और तैयारी भी करें। दूसरी चीज़ ये कि टीचर्स, सॉरी गवर्नमेंट एम्प्लॉई, जिसने मुझसे क्वेश्चन किया कि मेरे को डराते धमकाते हैं कुछ लोग और कहते तेरी जॉब छुड़वा देंगे, तो क्या मैं भी उनकी कंप्लेंट कर सकता हूँ? कि बिल्कुल आप कंप्लेंट कर सकते हो, क्योंकि सिर्फ कंप्लेंट के आधार पर किसी की जॉब नहीं जाती है। जॉब तभी जाएगी जब कन्विक्शन होगा। कितना ही बड़ा क्राइम हो, कितना ही बड़ा क्राइम, अब कितने ही बड़े क्राइम के अंदर सारे क्राइम आ गए, जॉब कब जाएगी? जब उसके ऊपर साबित होगा कि इसने ये जुर्म किया है, कन्विक्शन होने पर ही जॉब जाएगी। सिर्फ अपराध, कोई कम अपराध लगने पर, आरोप लगने पर जॉब नहीं नहीं जाती किसी की। सस्पेंशन होकर के इंक्वायरी बैठ सकती है उसके ऊपर, जिसमें भी उसको सैलरी मिलती है आधी, मैंने आपको बता ही दिया वो प्रोसीजर। अगर कोई वीडियो में मैं बात बताने में रह गया हूँ तो वो मुझसे आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। किसी के क्वेश्चंस अगर रह गए हों तो वो कमेंट्स में पूछें मुझसे। और अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ ज़रूर लाइक करें और वीडियो को आगे शेयर करें सभी दोस्तों तक अपने, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों, और बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करें, क्योंकि ऐसे ही वीडियोज़ मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। टाइम से देखना ज़रूरी है, क्योंकि टाइम निकलने के बाद कुछ नहीं आता हाथ में। Thank you.